हाई मैं हूँ अपूर्वशेट और आज हम बात करेंगे हाउ टू आइडेंटिफाई एंड डेवलप यूर सर्कल ओफ कॉंपिटेंस के बारे में अगर आपने हमारा दर राइट चॉइसेज विद और दलाल स्ट्रीट का एपिसोड देखा है जो की मैंने खुशल जवेरी ज बोलते हैं कि stay within your circle of competence तो आज के इस वीडियो में हम यह देखेंगे कि सर्कल ओफ कॉंपिटेंस एक्जाक्ली है क्या और वाइस नोइंग अबाट यौर्ट ओन सर्कल ओफ कॉंपिटेंस सो इंपोर्टेंट फिर इसके बाद मैं आपके साथ एक प्रैक्टिकल एक्ससाइज करूंगा जिसकी वज़े से आप अपना खुद का सर्कल ओफ कॉंपिटेंस आइडेंटिफाई कर पाऊगे और उसे ग्रो भी कर पाऊगे एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट मैं आपके साथ कुछ प्रैक्टिकल एक्जैंपल्स भी शेर करूंगा जहां पे मैं आपको सर्क कासों को आप सरार रहे हैं और मैं यह भी अनुरौत करूंगा कि इस वीडियो को भी आप उतना ही लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमली मेंबर्स के साथ जो की अच्छे इन्वेस्टर्स बनना चाहते हैं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं इन्वेस्टर्स को अपने सर्कल ओफ कॉंपिटेंस में ही रहना चाहिए तो इस सर्कल ओफ कॉंपिटेंस इस नथिंग बट और सब्जेक्ट एरिया विच मैच इस परसें स्केल और अडवांटेज तो आप जो भी फील्ड में हो जो भी इंडस्ट्री से हो उस चीज के बा बैंक में नौकरी कर रहे हो तो आपके लिए बैंक बैंक सखल ओफ कॉंपिटेंस वाली इंडस्ट्री हो जाएगी आपको बैंक सके बारे में बहुत सारी इन्फरमेशन Іंसाइट पता होगी तो इस योर सरकल ओफ कॉंपिटेंस और यह जरूरी नहीं है कि आपका सरकल पता होनी चाहिए बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों को लगता है कि उन्हें बहुत कुछ पता है और बहुत सारी चीज़े आती है लेकिन ऐसा होता नहीं है उनका सर्कल ओफ कॉंपिटेंस जो वह सोचते हैं उससे काफी छोटा होता है तो वन शुड्व इंट्रोस्पेक्ट और रियलाइज वाट यार ओन सर्कल ओफ पॉंपिटेंस इस तो चलिए अब बात करते हैं the importance of circle of competence के बारे में वाइज is circle of competence so important so markets में 4000 से भी जाधा listed stocks available है अब इन 4000 stocks के बारे में जानकारी रखना इनकी insights रखना और ये business कैसे काम करते हैं ये एक retail investor या किसी के लिए भी बहुत ही जादा मुश्किल है चार हजार स्टॉक के बारे में कोई कैसे सारी इंफरमेशन कर लेगा इस प्रैक्टिकली वेरी इंपॉसिबल फॉर हुमन तो इसलिए आपको आपकी जो बाउंडरी जे आपका जो बास्केट है वो नैरो डाउन करना पड़ेगा और इसलिए आ सवाल आएगा कि मेरा सर्कल आफ क्या है और मैं कैसे पता करो तो यह अब हम देखते हैं तो यह काफी प्रैक्टिकल एक्सराइज है जो कि आप कर सकते हो आप अपने घर पे पेपर लीजिए पेन पेपर लीजिए और यह मेरे साथ करते जाए तो यहां पर आपको तीन सर्क के अलग-अलग है जैसे कि एक सर्कल है पैशन का तो वाट दो यू लव तो प्रोफेशनली एंड रिक्रियेशनली आपकी होबी क्या है आपके इंट्रेस्ट क्या है यह आप नोट डाउन कर लीजिए फिर इसके बाद आता है आपके टैलेंट के बारे में तो वाट आर दे क्यासी चीज है जिसमें आप बहुत ही अच्छे हो तो आप शायद सौफ्वेर कोडिंग बहुत अच्छी कर लेते हो या आप अकाउंट्स में बहुत अच्छे हो तो यह आपकी टैलेंट हो जाएगी और लाश्ट बट नॉट लीस्ट इस आप पैसे कैसे बनाते हो और कहा खर्च करते हो तो इट कुड़ वी एनीधिंग आप एक सेल्फ एंप्लोइड पर्सन हो या आप एक सालरी प्रोफेशनल हो तो यह आपकी सोर्सेज ऑफ इंकम और मोर इंपोर्टेंटली आप किस इंडस्ट्री से पैसे बना रहे हो यह बहुत ही इंपोर्टेंट है तो यह मेरा एक सर्कल ओफ कॉंपिटेंस हो सकता है तो मेरी पैशन क्या है तो मुझे फोटोग्राफी करना पसंद है मुझे पढ़ने का भूत ही शौक है मुझे ट्राविल करना पसंद है और स्टॉप मार्केट इस माइपैशन मैं लगब अपने कॉलेज देनों से ही इस वान तिंग सिंप्लिफाइं कॉंप्लेक्स तिंग इस अनदर एंड स्टॉप मार्केट अगें इस माइड टालें आइड इंटिफाई गूट रूट रूट रिसेर्च टेक्निकल्स फंडमेंटल्स तो यह मेरी कुछ टालेंट वह और फाइनली मैं पैसे कैसे बनाता तो और उसे कहां खर्च करता हूं तो stock market is the source of income. So I am related, I am working with Samco Securities which is one of the most popular and award winning brokers. Samco Securities पैसे बना रहा है, उनके customers से बना रहा है और मैं indirectly उसी से कमा रहा हूं. तो अब इन तीनों चीजों का जो कॉंबिनेशन है और वो चीज क्या है अपने अब तक नोट कर लिया होगा वो है अब इसको मैं कैसे डेवलब कर सकता हूं चलिए यह देखते हैं तो आपके स्क्रीन के सामने एक एक अग्जामपल है अब स्टॉक ब्रोकिंग इस दो कोर एरिया वेर मैं सर्कल ओफ कौंपेटेंस विल स्टार्ट मुझे चले स्टॉक ब्रोकिंग के बारे में काफी कुछ जानकारी चाँपंग बारा साल से आपके क बारे में काफी कुछ जानकारी हो सकती है अब इसके बाद नमबर आता है डिपोजिटरीय आपे इंटरियम का तो markets में depositories भी लिस्टेड है और इसके अलावा कुछ intermediaries भी है जिनके बारे में मुझे जानकारी हो सकती है तो that could be one another area to expand on and finally इसके बाद आएगा asset management companies and exchanges stock exchanges तो asset management companies भी लिस्टेड है एक लिस्टेड है तो all these forms a part of my circle of competence तो मेरा जो starting point है दो that is stockbroking companies and then I can expand upon to these related industries and companies तो यह एक stock market में काम करने वाले का circle of competence हो गया तो चलिए अब एक और example लेते हैं अब मैंने एक मेरे friend का example लिया है वो एक buffing brush बनाने वाली manufacturing company का owner है तो buffing brushes जो है वो steel utensils और steel sheets को polish करने में इस्तमाल होते हैं तो he is directly related to the steel sector तो steel sector में तेजी मंदी आएगी तो उसे सबसे पहले पता चलेगा और उसी की वज़े से वो अपने production को कम या ज्यादा कर पाता है तो बीइंग इन दिस बफिंग ब्राश इंडस्ट्री ही गेट्स तो नौ अबाउट अब यह जो नौलेज एक्सपांड करने वाली बात है वो तुरंत नहीं होगा वो दीरे दीरे होता है टेक्स ऐट्स ओन टाइम अन इस और नाच्रल प्रोसेस तो आप एक पटिकुलर इंडस्ट्री में अगर आप एक्सपांट बनते हो उसे समझते हो और फिर दीरे उसको करते वह नौलेज को ग्रोव करते हो तो आपका सर्कल ओफ कॉंपिटेंस बढ़ा होते जाता है और इसे बढ़ा करने का एक सिंपल तरीका वारन बफेट ने बता है कि आपको पढ़ना है यू हाब डू रीड रीड और रीड वारन बफेट अपना दिन का 12 से 16 घंटे का समय सि आपको और एक्जामपल लिए है यह मेरे कुछ फ्रेंड के ही मैंने एक्जामपल लिए और जैसे की मेरा फ्रेंड है जो की एक रीटेल गार्मेंट शॉप का ओनर है तो उसका सर्कल ओफ कॉंपिटेंस इस डारीटेल शॉप्स रीडेल इंदस्ट्री और उसके बाद वाद जो कि एक रिएले एस्टेट्ट है तो वह जोप्सकता है तो मैंने मेरा फ्रेंड है जो की एक रीएलेटेट बिल्डर है तो वह स्टील और सिमेंट में डिरेक्ली लिंक्ट है वो स्टील और सिमेंट यूज करता है अपनी बिल्डिंग बनाने में तो यह सारी चीज़े उसका सर्कल ऑफ कॉंपेटेंज बन जाती है ठीक इसी तरह एक टूर ऑपरेटर है जो कि मेरा असकती है और फिर फाइनली लॉजिश्टिक्स कम्नी आ सकती है बिकॉस अल्टिमेटली देयर रिलेटेट वेरी मच टाइड टाइड क्लोज ली तो एविएशन और रेलवेज में आप डीजल या जो एनरजी कंजूम होती है और यू आर ट्रांसपोर्टिंग पीपल वन प्लेस तो अनदर यह काफी कुछ लिंग कंपनीज है फिर लेट्स टेक एंग्जांपल ऑफ हों मेकर तो हों मेकर बहुत सारे प्रोड़क्स यूज करती है जैसे की पर्सनल कैर प्रोड़क्स पैकेज फूड़क्स प्रोड़क्स क्लीनिंग प्रोड़क्स तो यह काफी अच्छी खासी इंडस्ट्री बड़ी इंडस्ट्री है जो कि आपको घर पे ही आप बहुत सारे प्रोड़क्स यूज करते हो और उसकी जानकर ही आपको मिल जाती है फिर इसके बाद आता है मीडिया एंटर्टीनमेंट का नंबर और एक्सपांड कर सकते हो तो चलिए इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं अब इस वीडियो में हमने क्या क्या देखा है तो फर्स्टिंग नाट वी सौ वास्ट शर्कल आफ कॉंपितेंस आप जिस इंडस्ट्री या जिस चीज से जुड़े हुए हो आपको जिस चीज की ज जरूरी है फिर मार्केट में 4000 स्टॉक्स लिस्टेड है लेकिन आपको इन चारों के 4000 स्टॉक्स में एक्सपर्ट होना जरूरी नहीं है आपको एक छोटी सी इंडस्ट्री साइज बहुत ही आपको अच्छे खासे रिटरंस दे सकती है अगर आप उसमें डीप सब्सक्राइब को तो फिर यूँआव डू फाइन ओवरलाप बिविन यूर टैलेंट पैशन और मनी तो वेर यूर मेकिंग और मनी एंड स्पेंडिंग और मनी फ्रम तो इन तीनों चीज़ों का जो ओवरलाप होगा वह आपका सर्कल ओफ कॉंपेटेंस डिफाइन करेगा और फिर दीरे आप इस सर्कल ओफ कॉंपेटेंस को एक तो मैप कर लीजिए और फिर उसे एक्सपांड करते जाएए तो एक्सपांड करने के लिए आपको पढ़ना है आपको दूसरे लोग जो की वह स्पेसिफिक इंडस्ट्री से जुड़े हुए है उनसे कनेक्टेड रह फिल में उत्रे हुए और मुझे भी उनसे काफी कुछ जानकारिया प्राप्त हो सकती है तो ठीक इसी तरह आप भी अपने फ्रेंड्स या रिष्टदार से उनके सर्कल ओफ कॉंपेटेंस के बारे में जानकारिया ले सकते हो और अपना नॉलेज बढ़ा सकते हो इसी तरह क किसे आप अपने अपको अपड़िये और अपना सर्कल ओफ कॉंपेटेंस डेवलप कीजिए ए तो आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया रहेगा अगर आपको यह विडियो पसंद आ है तो इससे लाइक कीजिए शेर कीजिए आपके फ्रेंड्स और फैमली मेंबर्स के साथ और हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू